चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं छोले कुल्चे. ये एक ऐसा मज़ेदार स्वाध है, जिसे आप मिस नहीं कर सकते. सबसे पहले छोले बनाते हैं. रात भर छोले भिगो दें. अगले दिन इन्हें नमक के साथ उबाल लें, जब तक ये नरम न हो जाए. जब ये उबल रह और अपने मन पसंद मसाले जैसे जीरा, धनिया और हल्दी डालें. तेल अलग होने तक पकाएं. अब उबले हुए छोले इस मसाले में डाल दें. इसे लगभग 15 मिनट तक धीमी आज पर पकने दें. आखिर में हरा धनिया और नीमबू का रस डाल कर गार्णिश करें. कुल परोसें और आपका लजीज खाना तयार है. अपने घर के बने छोले कुल्चे का मजा लें.